हेलो एवरीवन, आज हम इलेक्ट्रोस्टैट का थर्ड क्लास लेने वाले हैं और इसमें हम लोग देखेंगे कि क्या-क्या चीज़ पढ़ने का ज़रूरत है, इंपॉर्टेंट चीज़ ही सब कुछ करेंगे। अब पिछले दो क्लास में हम कुलाम्स लॉ पे क्वेश्चन किए थे, तो आज हम लोग कुलाम्स लॉ से रिलेटेड ही कुछ क्वेश्चन करेंगे। लेकिन पहले हम लोग एस एच एम का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको हम लोग देख लेते हैं। एस एच एम का ज़रूरत पड़ेगा इस चैप्टर में, तो यहाँ पे देखते हैं थोड़ा सा कॉन्सेप्ट। तो एस एच एम में पढ़ने से पहले हम लोग ट्रिगोनोमेट्री में एक बेसिक कॉन्सेप्ट बेसिक मैथमेटिक्स में पढ़े थे, उसको याद दिलाते हैं। यहाँ पे क्या पढ़े थे हम लोग, जैसे y इक्वल टू एक इक्वेशन हो x r divided by root under r square minus x square, या r plus x into x divided by r square plus x square का होल थ्री बाई टू, ऐसा कुछ इक्वेशन हो और ऐसा लिखा रहे x very very less than r, यानी कि x बहुत ही छोटा है। याद आया ना, हम लोग ऐसा कर चुके थे, x बहुत ही छोटा है। इस केस में x को क्या माना जाता है, जीरो। जब प्लस या माइनस कहीं इस्तेमाल हो वहाँ पे x बराबर कितना ले लेना है, जीरो लेना है। तो इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई किया जाए तो x बराबर यहाँ पे जीरो ले लें, नहीं लेंगे जीरो। कहाँ पे जीरो लेना होता है, जहाँ पे प्लस या माइनस हो। यहाँ जीरो लेंगे तो पूरा टर्म ही जीरो हो जाएगा, कुछ बचेगा ही नहीं। यहाँ जीरो नहीं लेते हैं। और हम लोग बेसिक मैथमेटिक्स में सब पढ़ चुके हैं। यहाँ पे कितना, इसको जैसा वैसा ही रहने दीजिए, x into r divided by, यहाँ पे प्लस माइनस है, यहाँ पे माइनस है, x बराबर जीरो यहाँ लेंगे, ये रूट है, ये खत्म हो जाता है, आर बचेगा, ये इक्वेशन बचा। और यहाँ पे क्या इक्वेशन बचेगा, यहाँ पे प्लस का इस्तेमाल हो रहा है इसीलिए यहाँ जीरो मान लेंगे, यहाँ भी प्लस का इस्तेमाल है इसलिए यहाँ भी जीरो मान लेंगे। एक्स को किसको मानना है, जो छोटा है, आर से बहुत ही छोटा है, तो एक्स को जीरो मान लिए, यहाँ पे जीरो मान ली, तो ये इक्वेशन कितना बच रहा है, यहाँ पे जीरो नहीं मानना है, ये इंटू में ना है, यहाँ पे नहीं मानना है, यहाँ पे प्लस है इसलिए यहाँ को जीरो कर सकते हैं। तो इन दोनों का कितना हो गया, r into x, r into x divided by ये जीरो हो गया, आर स्क्वायर है, दो से दो ये कैंसिल हो गया, आर का क्यूब, इसको कैंसिल कर सकते हैं, काट सकते हैं, ये सिंप्लीफाइड फॉर्म है। तो यहाँ पे देखिए इसका इस्तेमाल हम लोग करेंगे, जो अभी पढ़ने वाले हैं इसमें इसका इस्तेमाल करेंगे। एक बार इसको देख लीजिए और समझ लीजिए। तो अभी हम लोग एस एच एम का कुछ कॉन्सेप्ट को समझते हैं जो कि कुलाम्स लॉ में इस चैप्टर में इलेक्ट्रोस्टैट में ज़रूरत पड़ेगा। यहाँ पे बोर्ड पे देखिए, जब भी कोई पार्टिकल इस तरह से मोशन करे, जब भी कोई पार्टिकल इस तरह से मोशन करे, ये मीन पोजीशन हो, इक्विलिब्रियम का पोजीशन हो, इसी के आगे पीछे यहाँ तक पार्टिकल जाए, फिर इधर पार्टिकल जाए, और ये मोशन ऐसा हो कि पार्टिकल यहाँ से इधर जाए, फिर यहाँ से यहाँ आए, फिर यहाँ से यहाँ जाए, फिर यहाँ इधर से इधर जाए, यानी पार्टिकल यहाँ से यहाँ जाए, वापस आए, यहाँ तक जाए, फिर वापस आए, यानी कि पार्टिकल आगे पीछे आगे पीछे ऐसा मोशन करे तो ये पीरियोडिक या एस एच एम जैसा होता है। ये पीरियोडिक भी बोल सकते हैं, इसको एस एच एम भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे देखते हैं कि दोनों में अंतर कैसे है, क्या पीरियोडिक है, क्या एस एच एम है, क्या इसमें पढ़ना, पढ़ने का ज़रूरत है। वैसे डिटेल हम लोग एस एच एम चैप्टर में पढ़ेंगे, लेकिन अभी थोड़ा बहुत जितना जो सुपरफिशियल बात है, जिससे हमको काम चल जाए, जिससे क्वेश्चन बन जाए, उतना करते हैं। <clears throat> तो इसको मीन पोजीशन बोलते हैं, यहाँ पे इसको मीन पोजीशन बोला जाता है। मीन पोजीशन कहने का मतलब, मीन कहने का मतलब यहाँ पे फोर्स नहीं लगना चाहिए। मीन पोजीशन पे फोर्स इक्विलिब्रियम होता है, वो मीन पोजीशन पे कोई फोर्स नहीं होता, फोर्स जीरो होता है। लेकिन बाकी सब जगह पे फोर्स इधर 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 सब जगह पे, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, सब जगह पे फोर्स लगता रहेगा। तो यहाँ पे देखिए एस एच एम का इक्वेशन पकड़ना है तो किस तरह से क्या-क्या बात होना चाहिए। तो जो बुक पढ़ते होंगे तो बुक में ऐसा होता, होता है, पॉइंट क्या लिखा रहता है, एक पॉइंट तो होता है कि फोर्स मीन पोजीशन की तरफ हो, दूसरा फोर्स प्रोपोर्शनल टू एक्स हो, ऐसा एस एच एम में, ऐसा एस एच एम में आप लोग पढ़े होंगे, बुक में लिखा रहता है कि फोर्स मीन पोजीशन की तरफ हो, फोर्स प्रोपोर्शनल टू एक्स हो, और ये एक इक्वेशन आना चाहिए D two X by D T square बराबर इस फॉर्मेट में माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स, ऐसा फॉर्मेट में ये तीसरा पॉइंट है। इस तरह का कुछ फॉर्मेट बनते चला जाता है, तब जो बनता है उसको एस एच एम बोलते हैं। तो हम लोग इस तरह से नहीं पढ़ेंगे, ये जो चीज़ है इस तरह से नहीं पढ़ेंगे, हम लोग बहुत ही सिंपल वे में पढ़ेंगे, अलग टाइप से। देखिए कैसे एस एच एम पकड़ना है कि एस एच एम है कि नहीं। तो हम लोग एक पॉइंट पहला आंख से दिखना चाहिए, पहला पॉइंट बढ़िया से समझिए। देखिए कैसे एस एच एम को पकड़ रहे हैं, एस एच एम होगा कि नहीं होगा उसके लिए पहला पॉइंट आंख से दिखना चाहिए, मतलब कि पार्टिकल आगे पीछे कर रहा है कि नहीं, आंख से हमको दिख जाना चाहिए। जैसे इस केस में ये पार्टिकल आगे पीछे कर रहा है, ये आंख से दिख गया है, इसी आंख से देखना को बुक में फोर्स मीन पोजीशन की तरफ होता है, ये बात को बोलता है। ये बहुत ही टेक्निकल भाषा हो गया कि फोर्स मीन पोजीशन की तरह लगते रहे, ये टेक्निकल है बिल्कुल। हम इसी चीज़ को बिल्कुल सिंपल बोल सकते हैं, कैसे कि आंख से दिखेगा, मतलब ये पार्टिकल जा रहा है तो जाते ही चला जा रहा है कि जाकर वापस आता है, फिर जाता है, आता जाता है इस तरह से, तो समझिए कि आंख से दिखता है। ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा point, force proportional to X होना चाहिए। जैसे ये बोल रहा है वैसे हम भी बोल रहे हैं, एफ प्रोपोर्शनल टू एक्स, यानी कि इस इक्वेशन को एफ बराबर के एक्स भी बोल सकते हैं। ये बस आ जाए, बस दो पॉइंट, एक ये आ जाए और एक आंख से दिखे, आंख से दिखे मतलब आगे पीछे होता रहे, और ये आ जाए तो समझिए कि एस एच एम हो चुका है। Force proportional to X, force proportional to X आ चुका ना। जब ऐसा इक्वेशन आ जाए तो समझिए, समझिए कि ये एस एच एम का इक्वेशन है। और इसमें टाइम पीरियड कितना हो जाएगा, time period two pi root under M बाई के। कौन सा के? एक्स के सामने, एक्स के आगे जितना ये लगा रहेगा इसको के बोलते हैं, कांस्टेंट बोलते हैं, स्प्रिंग कांस्टेंट भी बोल सकते हैं। इस कांस्टेंट को यहाँ पे डाल देते हैं, ये टाइम पीरियड हो गया। अभी देखिए एस एच एम का इक्वेशन जब हम लोग बुक में देखेंगे तो इस फॉर्म में होता है, एफ बराबर माइनस के एक्स होता है, लेकिन हम लोग कैसा लिए हैं, प्लस, माइनस का कोई स्कोप नहीं। बुक में ऐसा रहेगा माइनस, देखिए यहाँ भी माइनस है, यहाँ भी माइनस है, लेकिन हम लोग माइनस नहीं लिखे, इसलिए क्योंकि बुक में लिखा है कि फोर्स मीन पोजीशन की तरफ होता है। फोर्स मीन पोजीशन की तरफ होगा, डिस्प्लेसमेंट आगे होगा तो निगेटिव का साइन आएगा। तो ये जो फोर्स मीन पोजीशन की तरफ लिखा इसी को माइनस में इंक्लूड कर लिया वो, लेकिन हम लोग इस तरह से इस फॉर्मेट से पढ़ ही नहीं रहे ना, हम लोग आंख से देख रहे हैं, आंख से देख रहे हैं, आगे पीछे कर रहे हैं तो आंख से देख रहे हैं, तो माइनस खत्म हो गया। आंख से दिखना का मतलब जो माइनस साइन चल रहा है ये सब खत्म कर चुके हैं हम लोग, आंख से दिख रहा है ना आगे पीछे कर रहा है तो माइनस का कोई जरूरत नहीं। दूसरा बस इक्वेशन ये बनाना है, एफ बराबर के एक्स बनाना है, मतलब एफ प्रोपोर्शनल टू एक्स या F equal to K X, minus K X नहीं, माइनस के एक्स का नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं हम लोग, F equal to K X का इस्तेमाल करेंगे और जो के होगा वही यहाँ पर डाल देंगे एम बाई के में, वो टाइम पीरियड निकलेगा। तो देखिए अब इस पर जब तक क्वेश्चन करेंगे नहीं तब तक समझ में नहीं आएगा। तो अभी मोटा मोटी ऐसा बात आप समझ लीजिए कि एस एच एम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, चेक करना है तो दो ही बात से चेक हो जाएगा, एक दिखना चाहिए और एक ऐसा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और एग्जाम्पल से इसको थोड़ा सा समझते हैं। जैसे आपको ऐसा कुछ हो, ये हो गया मीन पोजीशन, मीन पोजीशन भी बोलते हैं, एक पार्टिकल इधर जा रहा है और पार्टिकल आ रहा है, यानी पार्टिकल जाके आ रहा है, इधर जा रहा है, फिर इधर जा रहा है, आ रहा है, जा रहा है, कर रहा है। इसका मतलब पहला पॉइंट हमारा ओके है, आंख से दिखना, ये ओके है, आंख से दिख रहा है, यानी एस एच एम होने का चांस है, अभी नहीं। दूसरा पॉइंट, आप फोर्स जब इसके लिए निकालना शुरू किए तो फोर्स ऐसा आ गया, ऐसा कुछ, सपोज कीजिए फोर्स ऐसा आ गया, हम बोले थे दो पॉइंट से एस एच एम पकड़ में आता है, एक आंख से दिखना तो सही है, दिख रहा है, दूसरा कि दूसरा ऐसा होना चाहिए था कि फोर्स प्रोपोर्शनल टू एक्स या एफ बराबर के एक्स, इस फॉर्म में होना चाहिए था। देखते हैं यहाँ पे एफ प्रोपोर्शनल टू एक्स तो है, लेकिन एक्स नीचे भी तो है, एफ प्रोपोर्शनल टू एक्स ही सिर्फ नहीं है, एक्स नीचे भी है। तो हम बोलेंगे इस केस में, इस पार्टिकुलर केस में ये चीज ऐसा नहीं है, ये जो इक्वेशन है बिल्कुल ऐसा नहीं है, एक्स तो ऊपर है पर नीचे भी एक्स है। तो हम बोलेंगे कि आंख से तो दिख रहा है पर ये इक्वेशन ऐसा फिट नहीं बैठ रहा है, तो एस एच एम नहीं है। हम कैसा बोलेंगे, पीरियोडिक है। ऐसे मोशन को कि जिसमें ये इक्वेशन ना बने, आंख से तो सिर्फ दिखे कि आगे पीछे कर रहा है, पर ये इक्वेशन ना बने, तो ऐसे इक्वेशन को हम लोग बोलते हैं पीरियोडिक है या ऑसिलेटरी, ऑसिलेशन कर रहा है। एसएचएम होने के लिए आंख से दिखना सफिशिएंट नहीं है, उसके साथ साथ ये Relation आपको आना चाहिए, F equal to K X होना ही पड़ेगा। तो अब सपोज कीजिए कि इक्वेशन में यहाँ पे आर स्क्वायर था, मान लेते उससे कोई चेंजिंग नहीं आया, ऐसा इक्वेशन है, तो हम इन दोनों को देखने के बाद बोलेंगे कि चूंकि ये इक्वेशन ऐसा नहीं बन रहा है, इसीलिए ये दोनों बात ये बताता है कि एसएचएम नहीं है बल्कि पीरियोडिक है या ऑसिलेशन है, ऑसिलेटरी है। अब एसएचएम के लिए यहाँ पे ऐसा कुछ कंडीशन बना दे आपको, एक्स बहुत ही बहुत ही छोटा है आर से, x very very less than R, तो इसमें एक्स बराबर कितना करते हैं जीरो, तब जब प्लस या माइनस हो। अब देखिए तो इसको सिंप्लीफाई करके, इसको अब सिंप्लीफाई कीजिए तो एफ इक्वल टू अब कितना होगा two by pi square, x बराबर जीरो यहाँ कर लें, नहीं कर सकते, यहाँ पे करेंगे जीरो जहाँ पे प्लस या माइनस हो, तो ऊपर हो जाएगा एक्स आर स्क्वायर बाई, ये खत्म हो गया, ये आर स्क्वायर है, रूट है, एक खत्म हो गया, आर बना, एक कैंसिल हुआ, ये इक्वेशन बन गया एफ इक्वल टू टू, ये आर आगे कर लीजिए, by pi square into x. ये देखिए इसमें एफ प्रोपोर्शनल टू एक्स आ गया, इसमें एफ प्रोपोर्शनल टू एक्स है, बाकी कहीं एक्स नहीं है, तो हम बोलेंगे कि ये बात अब इसी यही इक्वेशन, ये जो एस, ये जो आगे पीछे कर रहा था मोशन वो आंख से दिख रहा था और जनरल इक्वेशन ये था, लेकिन ये कंडीशन यदि बन गया, ये वाला कंडीशन बन गया, उसके बाद ये फोर्स रहा नहीं, ये नया फोर्स ये आ गया, ये कैसा दिखा रहा है ऐसा, देखिए फोर्स प्रोपोर्शनल टू एक्स, यहाँ भी फोर्स प्रोपोर्शनल टू एक्स। अब बोलेंगे कि अब जो है ये एसएचएम है। तो इन दोनों में देखिए फोर्स का एक इक्वेशन ही है, फोर्स का एक इक्वेशन, यही दोनों से अंतर हो जाता है कि एसएचएम है कि नहीं। ये बड़ा सा यहाँ पे टर्म है, एक्स ऊपर नीचे, एसएचएम नहीं, पीरियोडिक, और यहाँ पे बस अकेला एक एक्स है, फोर्स प्रोपोर्शनल टू एक्स, तो बोलेंगे एसएचएम है। अभी अभी बताइए कि एसएचएम तो हो गया क्योंकि ऐसा इक्वेशन बन गया है और ये आंख से दिख ही रहा था, तो एसएचएम बन ही चुका, एसएचएम बन चुका, लेकिन कब बना? जब ये कंडीशन बना x very very less than R, यानी बहुत ही छोटा, ये जो एक्स है, ये जो डिस्प्लेसमेंट है बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत ही छोटा है। तो दिमाग में एक बार डालना शुरू कीजिए, S N chapter, S H M chapter में जब पढ़ेंगे हम लोग तो ये आएगा कि जब डिस्प्लेसमेंट बहुत ही छोटा हो तभी एस एच एम होता है, जब बड़ा सा डिस्प्लेसमेंट होना शुरू करे, दूर दूर जाए, तो ये इक्वेशन बनेगा ही नहीं, ये आएगा ही नहीं, यही इक्वेशन पर रुक जाएगा आके। तो जब बड़ा दूरी हो, बड़ा सा डिस्टेंस हो तो पीरियोडिक बोलेंगे, और जब छोटा सा डिस्टेंस में आगे पीछे करे तो ये एस एच एम बनेगा। दिमाग में अच्छे से बैठा लीजिए ताकि आपको जो आने वाला जो क्वेश्चन है सब आसानी से होता जाए, इतना टफ ना लगे एस एच एम।
फिर से हम बात को रिपीट करते हैं कि जब डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो, यानी ये वाला एक्स बहुत ज़्यादा हो, आगे पीछे करे तो पीरियोडिक बोलेंगे, और जब यही एक्स बहुत ही छोटा हो, छोटा को Physics में कैसे बोला जाता है, ऐसे बोला जाता है, x very very less than R. यदि एक्स बहुत ही छोटा हो यानी very very less than R हो, ऐसा कुछ कंडीशन बोले तब जाकर एस एच एम बन जाएगा। ठीक है, इतना क्लियर। अब यहाँ पे देखिए, यदि एस एच एम है ये इक्वेशन तो टाइम पीरियड कितना है, इसका टाइम पीरियड कितना है, तो यहाँ से टाइम पीरियड वाला फार्मूला था two pi root under M by K, और के किसको बोला करते थे, के वही एक्स के सामने में जो लगा हुआ है वो सारा के है, एक्स के सामने में लगा हुआ इतना बड़ा बात, ये सारा के है, इसी को के बोलेंगे। अब यानी कि पूरे इस बात को इसको के बोलेंगे और इसको उठा के यहाँ डाल दें, एम तो हो गया मास इस पार्टिकल का जो आगे पीछे करता है वो है, के कितना लिख लें इतना, two R by pi square, इतना इसको डाल दें तो क्या निकल जाएगा एस एच एम का टाइम पीरियड। तो अभी हम लोग जो भी डिस्कशन किए बिल्कुल बुकिश नहीं किए, जो बुक में लिखा रहता है वैसे करेंगे, थोड़ा टाइम टेकिंग ज़्यादा होगा पढ़ने में। आप एकदम ईजिली इसको सॉल्व कीजिएगा, आँख से देखिए, इक्वेशन बनाइए, टाइम पीरियड लिखिए, तो एस एच एम का अच्छा खासा क्वेश्चन हो जाएगा। लेकिन एस एच एम में और भी चीज़ अलग-अलग है जो चैप्टर पढ़ेंगे जब पर्टिकुलर तब उसमें अच्छे से करेंगे। अभी इसको नोट कर लीजिए तो एक बार और अच्छे से इसको समझ लीजिएगा, नोट कीजिए इसको। ठीक है, अभी हम लोग एक क्वेश्चन करते हैं, पेज नंबर सोलह, पेज नंबर सिक्सटीन का क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पेज नंबर सिक्सटीन का क्वेश्चन नंबर थर्टीन। जिन लोगों के पास मेरा क्वेश्चन या Notes नहीं है वो चाहे तो डिस्क्रिप्शन में नीचे जाके लिंक दिया है Notes का भी, जो हैंड मेरा हैंड रिटन Notes है हाथ से लिखा हुआ वो और क्वेश्चन दोनों, आप उसका डाउनलोड कर लीजिए और उसका प्रिंट ले लीजिए ताकि आपका काम ईजी हो जाए और जल्दी फास्ट हो काम। तो जिनके पास नहीं है, जिनके पास है तो पेज नंबर सोलह पे जाइए और क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखिए, और जिन लोग के पास नहीं है बोर्ड पे देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन को देखिए। ये है JEE मेन 2013 का क्वेश्चन, ये JEE मेन 2013 में पूछा था। इसको हम लोग एक बार अच्छे से पढ़िए, वीडियो पॉज कीजिए और इसको सॉल्व करने का कोशिश कीजिए। ठीक है, तो देखते हैं क्वेश्चन क्या बोलता है। X axis Y axis, question बोलता है two charge each equal to Q are kept at x equal to minus A. ये हो गया x equal to minus A और यहाँ पे चार्ज कितना है क्यू। फिर आगे बोलता है x equal to plus A, ये हो गया x equal to plus A और चार्ज कितना है सेम क्यू रख दिया। फिर क्वेश्चन बोलता है particle of mass m and charge Q naught, Q naught बराबर दिया हुआ है क्यू बाई टू, लेकिन उसको लेना नहीं, क्यू नॉट ही लीजिए, is placed at the origin. कह रहा है कि यहाँ पे ओरिजिन पे क्यू नॉट को रख दिए।
ठीक है, अब क्वेश्चन आगे मत, अब आप लोग आगे मत पढ़िए, क्वेश्चन को आगे मत देखिए, बोर्ड पे देखिए। यहाँ पे एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। एक्स एक्सिस पे एक चार्ज यहाँ रखा, एक चार्ज यहाँ, एक चार्ज यहाँ है, ठीक है। अभी आपको बताना है ओरिजिन पे क्यू नोट को रखें, बताइए इस पे फोर्स कितना लगेगा, इस पे फोर्स कितना लगेगा। देखिए तो, तो ये वाला चार्ज इस चार्ज को इधर धक्का देगा, डिस्टेंस कितना है ये ए, फिर ये वाला इसको इधर धक्का देगा क्योंकि सेम साइन है, तो ये वाला इसको ऐसे धक्का देगा और ये वाला उसको इधर धक्का देगा। दोनों का डिस्टेंस देखिए तो दोनों का डिस्टेंस सेम है और चार्ज भी सेम है, यानी कि फोर्स इस पे कितना हो जाएगा जीरो। अभी कोई फोर्स लगेगा नहीं इस पे, अभी कोई फोर्स नहीं लगेगा। अच्छे से देखिए कोई फोर्स नहीं है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन क्या बोलता है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है देखिए, वहां पे क्वेश्चन में लिखा हुआ है if Q naught is given a small displacement, इसको स्मॉल डिस्प्लेसमेंट दिया किधर, एलोंग वाई एक्सिस, ठीक है, यानी कि इसको थोड़ा सा दूर, स्मॉल डिस्प्लेसमेंट यानी थोड़ा सा दूर कर दिए, यहाँ पे कर देते हैं। क्यू नोट को अब यहाँ कर दिया, अब यहाँ नहीं है, इसको हटाइए, यहाँ से हटाकर यहाँ कर दिए और इस डिस्टेंस को, इस डिस्टेंस को वाई बोल दिए। लेकिन स्मॉल डिस्प्लेसमेंट है, ये जो डिस्प्लेसमेंट है वाई बहुत ही छोटा है, इसके लिए कहीं कंडीशन आप लिख लीजिए y very very less than a, ये कंडीशन है। याद आया कुछ? कभी भी किसी भी क्वेश्चन Physics में ऐसा कुछ कंडीशन बने यानी कि वाई छोटा हो, दो तीन तरह से बोलता है क्वेश्चन, थीटा छोटा हो, थीटा स्मॉल, डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस स्मॉल, या फिर ऐसे करके बोलते हैं y very very less than a. तो याद है ना हम लोग कैसे करते हैं काम, इसका इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। जहां पे प्लस या माइनस होगा तो किसको नेगलेक्ट करना होगा, वाई को जीरो कर लेना होगा। ठीक है, इसको बाद में करेंगे। आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं क्या लिखा है। कह रहा है कि net force acting on the particle is proportional to, कह रहा है कि अब इस पार्टिकल पे पहले यहाँ पे पार्टिकल, ये वाला पार्टिकल पहले यहाँ था तो फोर्स कितना था, जीरो था, लेकिन अभी इसको यहाँ कर दें तो पूछा अब कितना फोर्स लगेगा। तो अब आपसे पूछा ऐसा कि अब जो फोर्स होगा ये कितना होगा, ये नहीं पूछा है, अभी भी ऐसा नहीं पूछा है, अभी पूछा है कि फोर्स प्रोपोर्शनल टू कितना। तो अच्छे से ध्यान देंगे, फोर्स बराबर नहीं पूछा, फोर्स प्रोपोर्शनल टू। बार बार बोलते हैं कि ऐसा क्वेश्चन पूछे तो बहुत ही ईजी है और जल्दी से हो जाएगा काम। सारा कांस्टेंट को लिखने का जरूरत नहीं, इस केस में कांस्टेंट का जरूरत होता नहीं है। अभी ऑप्शन आप देखिए क्या क्या है, y माइनस वाई ऐसे करके दिया हुआ है। तो एक बार आप लोग सिचुएशन समझ लिए हैं, अपने से ट्राई भी कर चुके होंगे या फिर ट्राई कर रहे होंगे। हम लोग इसको देखते हैं, सॉल्व करते हैं। सिचुएशन समझ में आ गया ना, ये दूरी ए, ये भी ए, और इस तरह का सिचुएशन बना हुआ है। अभी हम लोग इसको देखते हैं कि कैसे जल्दी से बनाते हैं या फिर क्या हम सोचते। ये डायग्राम इस टाइप का डायग्राम है कि इतना ये है, इतना ये है, इतना करने का ज़रूरत नहीं, आपको समझ में आता है तो देखिए ऐसे कर सकते हैं इसको।
यदि समझ में आता है तो डायरेक्ट हम लोग कैसे काम करेंगे, पूरा करने का ज़रूरत नहीं, ऐसे बनाएंगे, इधर भी क्यू इधर भी क्यू, इधर क्या है एक्स बराबर प्लस है, एक्स बराबर माइनस है, तो पूरा करने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट क्यू क्यू। ये नहीं कि यहाँ पे लिख रहे हैं एक्स बराबर ए एक्स बराबर माइनस, ऐसा लिखने का जरूरत नहीं है। इधर क्यू क्यू, डिस्टेंस कितना है ए ए, ये ओरिजिन है, ये ए ये ए, और यहाँ पे, यहाँ पे चार्ज है हमारा क्यू नॉट, ये डिस्टेंस है वाई। किस पे पूछा है फोर्स, इस पे पूछा है फोर्स, और उसमें पूरा नहीं पूछा, प्रोपोर्शनल टू पूछा है। तो यहाँ पे पहले फोर्स निकालते हैं, कैसे निकालेंगे। ये वाला चार्ज इस चार्ज को क्या करेगा, अपने इसी डायरेक्शन में रिपेल करेगा, इसी डायरेक्शन में क्योंकि सेम साइन है, रिपेल करेगा। फिर ये वाला, ये चार्ज भी दिख रहा है, ये चार्ज भी रिपेल करेगा उसको। दोनों को एफ लिख सकते हैं, एफ वन एफ टू नहीं, दोनों एफ ही होगा, क्योंकि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सेम है। इक्विलेटरल ट्रायंगल वाला याद है ना, इक्विलेटरल ट्रायंगल का कॉन्सेप्ट, तो उसमें ऐसा ही ना होता था, ये दोनों बराबर होता था, दोनों को एफ लिखेंगे और रिजल्टेंट ये होगा, नेट, नेट फोर्स ये होगा। मान लेते हैं कि ये एंगल थीटा है, अभी तो पता नहीं ना, ये तो वाई है, इक्विलेटरल ट्रायंगल थोड़ा है ये, ये डिस्टेंस बस वाई है दिया हुआ, तो इसको थीटा मान लें, ये एंगल थीटा तो ये भी थीटा, ये थीटा है तो ये एंगल भी थीटा, ठीक है। ये बताइए तो इस ट्रायंगल के बारे में, इस ट्रायंगल के बारे में ये डिस्टेंस कितना होगा, रूट अंडर ए एस, हाइपोटेनस हो गया ना इस ट्रायंगल का, राइट एंगल ट्रायंगल का ये हाइपोटेनस है। अभी आपसे पूछा क्या था, फिर से बात करते हैं, कह रहा है कि इस पे, इस क्यू नॉट पे नेट फोर्स कितना लगेगा, तो नेट फोर्स तो ये लग रहा है, लिखते हैं ये कितना लग रहा है, कहीं पे लिखते हैं, यहाँ पे डायरेक्ट लिखवाइए नेट फोर्स कितना, तो नेट फोर्स में एक एफ कॉस थीटा एक कंपोनेंट और एक एफ कॉस थीटा, यानी दो कंपोनेंट, कितना हो गया टू एफ कॉस थीटा। बोर्ड पे देखिए ये जो नेट फोर्स लग रहा है, ये जो नेट फोर्स है इतना, नेट फोर्स इतना लगेगा। ये नेट फोर्स चाहिए तो एक इसका कंपोनेंट और एक इसका कंपोनेंट, यानी कि टू एफ कॉस थीटा। आगे बढ़िए, टू इंटू एफ, एफ कितना, एफ तो इन दोनों का है, इन दोनों के बीच ही को ना एफ बोल रहे हैं, फॉर्मूला लिखवाइए, के, के के जगह पे one by four pi epsilon naught भी लिख सकते हैं, के भी लिख सकते हैं, के लिख लिए, Q Q naught, Q Q naught divided by ये डिस्टेंस, इसका square, A square plus Y square into कॉस थीटा टू लिख लिए, एफ का वैल्यू इतना हो गया, ये भी लिख लिए। कॉस थीटा, कॉस थीटा यहाँ से बताइए, बेस वाई बटा hypotenuse A square plus Y square root में। देखिए फोर्स लिख लिए, यहाँ पे आ गया। और आगे, आगे सिंप्लीफाई करना है तो कांस्टेंट सबको चाहे तो आप हटा सकते हैं यहाँ से, जैसे टू के क्यू क्यू नोट, ये सब कांस्टेंट इसको हटा लेंगे। इक्वेशन सिंप्लीफाई, आपसे पूछा क्या था क्वेश्चन में, ये नहीं पूछा था फोर्स प्रोपोर्शनल टू, ये पूछा था, ये चीज़ पूछा है, कांस्टेंट तो पूछा नहीं है, तो कांस्टेंट को यहाँ नहीं लिखेंगे। तो यहाँ पर डायरेक्ट हम यहाँ से ऐसा कर सकते हैं, डायरेक्ट ही इसको हटा सकते थे ये सबको। तो यहाँ पे सिंप्लीफाई करके लिखते हैं, ये सब खत्म, ये हमारे लिए ख़त्म हो चुका है, नहीं लिख रहे हैं। यहाँ पे y डिवाइडेड बाय ये दोनों का करेंगे जब मल्टीप्लिकेशन तो आ जाएगा A square plus Y square का होल थ्री बाई टू, ये फोर्स बराबर आ रहा है, फोर्स है ना, है ये फोर्स है इतना। आंसर तो इस फॉर्म में आता, लेकिन एक कंडीशन दिया हुआ था, एक कंडीशन ये था कि y very very less than ये, बोले थे ना कि इसका इस्तेमाल लास्ट में करेंगे, ये ऐसा दिया हुआ है। इसमें किसको जीरो कर लें, y को जीरो कर लें, कहाँ, जहाँ पे प्लस या माइनस होता है, प्लस और माइनस यहाँ पे है, इसको जीरो कीजिए, इसको जीरो कर लें यदि, तो ए स्क्वायर टू टू कट जाएगा, ए क्यूब बनेगा, ए क्यूब बन जाएगा, ए क्यूब बन गया तो कांस्टेंट है ना, ए तो कांस्टेंट है, तो बस अकेला क्या बचेगा, वाई। तो हम बोलेंगे ये तो टर्म खत्म होनी है, वाई तो जीरो ही हो गया, तो बोलेंगे फोर्स प्रोपोर्शनल टू वाई, यानी यहाँ से आगे हम बढ़ के लिख सकते हैं y by A square cut के ए क्यूब, ये तो कांस्टेंट है, इसको भी नहीं लिखना है, तो फोर्स प्रोपोर्शनल टू कितना हो गया, वाई। कौन सा आंसर हो गया देखिए, इसका आंसर ए हो गया। जो भी है देख लीजिए एक बार, इसको समझिए कैसे कैसे किए हम, इसको फिर से करेंगे, हम दोबारा करेंगे, एक बार देखिए इसको, इसी क्वेश्चन को फिर से देखते हैं। पूछा था कि इस पे यहाँ पे रखे थे पहले तो फोर्स जीरो था, इसको यहाँ कर दिए तो अब फोर्स कितना लग रहा है, तो एक ये रिपेल किया, एक ये रिपेल किया, इन दोनों का इसका कंपोनेंट एफ कॉस थीटा, इसका भी कंपोनेंट एफ कॉस थीटा, तो टू एफ कॉस थीटा हो गया, ये नेट फोर्स लिखा गया। अब आगे हम लोग बढ़े तो किसी को नेगलेक्ट मत कीजिए, कांस्टेंट को हटाइए नहीं। अब हो सकता है कल को ये भी पूछे कि फोर्स, अभी पूछा था कि फोर्स प्रोपोर्शनल टू, ये नहीं पूछ के, ये नहीं पूछ के ये पूछता कि ये कितना, तो हम लोग यहाँ से पूरा के पूरा निकालते हैं। टू एफ को लिखते हैं one by four pi epsilon naught, या के भी लिख सकते हैं one by four pi epsilon naught Q into Q naught, Q into Q naught divided by इस डिस्टेंस का square A square plus Y square into cos theta, cos theta बराबर बेस बटा हाइपोटेनस, हाइपोटेनस ये root under A square plus Y square. यहाँ से आगे बढ़ेंगे सिंप्लीफाई होगा तो क्यू क्यू नोट बाई ये टू हो जाएगा, two pi epsilon naught Y बटा A square plus Y square, ये हो गया फोर्स।
अब हम इस कंडीशन का इस्तेमाल कर लेते हो कि y very very less than है, यही ना कंडीशन दिया हुआ है, तो यहाँ पे y को जीरो कर ले, यहाँ पे, यहाँ तो कर नहीं सकते जहाँ प्लस माइनस होता है, सॉरी ये दोनों का गुना हुआ तो यहाँ पे कितना बच गया थ्री बाई टू, तो यहाँ पे y बराबर जीरो कर लीजिए। अब इक्वेशन कितना हो जाएगा फाइनल, कहीं पे लिखना है तो यहाँ पे लिखवाइए कितना, f बराबर कितना फाइनल हो जाएगा, q q naught by two pi epsilon naught, यहाँ से ए स्क्वायर है, टू से टू गया, ए क्यू बना इतना ए क्यू, और अकेला वाई इधर बचा हुआ है, ये, ये हो गया फोर्स का फाइनल फॉर्मेट। यदि क्वेश्चन ऐसे नहीं पूछे ऐसे पूछे तो ये हो गया आंसर। एक बार देख लीजिए इसका answer, Q Q naught by two pi epsilon naught A Q into Y, F proportional to Y. ठीक है, समझ में आ गया होगा। ठीक है, इसी को अभी जो हम लोग ये जो क्वेश्चन देखें इसी क्वेश्चन को अब और अलग फॉर्मेट में देखते हैं। इसी क्वेश्चन को बोर्ड पे देखिए, सपोज कीजिए चार्ज क्यू था, ये क्यू था, ये डिस्टेंस ए है, ये डिस्टेंस भी ए है, ये डिस्टेंस वाई है, और यहाँ पे चार्ज क्यू नोट था पहले, अब हम लोग माइनस क्यू नोट कर लें। सपोज कीजिए माइनस क्यू नोट है। अब बताइए कि इस पे फोर्स किधर लगेगा, सिर्फ डायरेक्शन बताइए आप लोग सोच के किधर लगेगा, नेट फोर्स किधर लगेगा, इधर, लेफ्ट, राइट, ऊपर, पॉजिटिव वाई एक्सिस में, नेगेटिव वाई एक्सिस में, किधर लगेगा सोचिए एक बार। जब तक सोचिएगा नहीं Physics ठीक नहीं होगा, सोचना शुरू कीजिए Physics ठीक हो जाएगा। एक बार सोचिए, वीडियो पॉज कीजिए, सोचिए। ठीक है, तो यहाँ पे इसके कारण ये माइनस है प्लस है तो खींचेगा ऐसा फोर्स, फिर ये वाला भी ये माइनस क्यू नोट है, ये वाला भी फोर्स खींचेगा, ये प्लस है ये माइनस है तो खींचेगा ही, इन दोनों का रिजल्टेंट ये बनेगा, ये होगा नेट, नेट फोर्स, यही होगा नेट फोर्स। तो देख लीजिए रिजल्टेंट किस तरह से बन रहा है इन दोनों का। ये वाला चार्ज उसको इधर खींचेगा, ये वाला इधर खींचेगा, तो रिजल्टेंट बीच से आएगा। अब इसका मोशन कैसा होगा, क्वेश्चन पूछ रहे हैं इसका मोशन कैसा होगा। इसको यदि छोड़ दिया जाए, जैसे पेन है, पेन पे एक एमजी लग रहा है, इसको छोड़ दिया जाए तो मोशन कैसा होगा, डायरेक्टली नीचे चला जाएगा, गिर जाएगा, ये ऐसा मोशन होगा। इसमें पूछ रहा है कि कैसा मोशन है, छोड़ दें तो क्या फोर्स ऐसा लग रहा है नीचे की तरफ तो जाके गिर जाएगा। तो देखते हैं, ये बताइए कि चार्ज पे फोर्स लग रहा है, इसके कारण छोड़ें, इसको छोड़ें तो नीचे की तरफ बढ़ना शुरू, नीचे की तरफ बढ़ना शुरू, ये बढ़ते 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 जब यहाँ पहुँचा, जब यहाँ पे आएगा वो चार्ज तो एक इसके पास वेलोसिटी आ चुका रहेगा, वो रुकेगा नहीं, तेजी से वेलोसिटी आ चुका रहेगा। आते आते यहाँ वेलोसिटी जीरो था, लेकिन एक फोर्स उसको खींच रहा था, इसके वजह से आते आते यहाँ एक वेलोसिटी आएगा, इस वेलोसिटी की वजह से इस पॉइंट से आगे बढ़ जाएगा वो। जैसे ही वो चार्ज इधर की तरफ पहुंचा, ये तो माइनस है, माइनस क्यू नॉट, अब ये प्लस वाला क्या करेगा, ये प्लस ये माइनस है, अब ये इसको खींच लेगा ऐसे, और ये वाला भी उसको खींच लेगा। हम लोग जानते हैं प्लस जो चार्ज होता है वो माइनस को खींच ही लेता है, प्लस माइनस अट्रैक्टिव फोर्स होता है। तो ये दोनों प्लस इस माइनस को पहले खींचा अपनी तरफ, जब आते आते यहाँ आया तक वेलोसिटी इसके पास आ गया, वो आगे बढ़ गया, नीचे आया तो फिर ये दोनों प्लस ऊपर की तरफ इसको माइनस है ना, फिर ऊपर की तरफ इसको खींच लिया। इसका मतलब फिर कहीं पे जाते जाते रुकेगा, और रुकने के बाद फिर खींचा है तो ऊपर बढ़ेगा, बढ़ते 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 यहाँ क्या हो गया, वेलोसिटी आ गया, फिर वेलोसिटी आ जाएगा ऊपर की तरफ, फिर आगे बढ़ जाएगा, फिर जाते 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 ऊपर जाएगा तो नीचे फोर्स लग रहा है यहाँ, यहाँ रुक जाएगा। इसका मतलब ये पार्टिकल नीचे जाएगा, रुकेगा, फिर ऊपर जाएगा, रुकेगा, और इस तरह से मोशन करने लगेगा। कैसा मोशन हो गया, एस एच एम की पीरियोडिक। हम लोग नहीं बोल सकते हैं अभी कि एस एच एम हुआ है, क्योंकि जब तक ये इक्वेशन ना बने, एफ बराबर के एक्स ना बने, तब तक हम नहीं बोलेंगे कि एस एच एम है। अभी आंख से दिखना चाहिए। पहला पॉइंट क्या था कि आंख से दिखना चाहिए। आंख से दिख रहा है ना, ये पार्टिकल नीचे जा रहा है, ये पार्टिकल ऊपर जा रहा है, यानी आंख से दिख रहा है, यानी पहला काम हो चुका आपका। ये पीरियोडिक हो सकता है, एस एच एम हो सकता है, तो आगे चेक करेंगे ये बन जाएगा तो एस एच एम, नहीं बनेगा तो पीरियोडिक। लेकिन आंख से दिख रहा है कि पार्टिकल को छोड़ा जाए, फोर्स नीचे लग रहा है तो नीचे बढ़ेगा, इधर आ गया तो फिर से फोर्स ऊपर की तरफ, ये प्लस है ना, ये माइनस को खींच ही लेगा तो फिर रुक, रुक जाएगा। कई लोग ऐसा सोच रहे हो कि एम जी लग रहा होगा उसको खींच लेगा, तो एम जी को अभी हटा दीजिए, यहाँ पे एम जी नेग्लेक्ट है, इसमें, इसमें नेग्लेक्ट मान लीजिए कि एम जी, जी बराबर जीरो है, जी अभी है नहीं, तो सीधा सीधा क्वेश्चन कर रहे हैं कि नीचे जाएगा, ऊपर की तरफ लगेगा फोर्स, ऊपर नीचे करेगा, आंख से दिख गया पहला पॉइंट, माइनस नहीं लेना, एफ बराबर माइनस के एक्स नहीं करेंगे क्योंकि आंख से दिख रहा है ना ऊपर नीचे, पहला काम हो गया। सेकंड काम यहाँ पे करना है मेहनत, तो हम लोग शुरू करते हैं काम। ये दूरी ए था, ये भी ए, इस पे पूछ रहा है नेट फोर्स कितना लगेगा। मान लेते हैं ये एंगल थीटा है, ये भी एंगल थीटा ही होगा, तो यहाँ लिखवाइए नेट फोर्स इसका, जैसे उसमें पहले कैसा था, ऐसा फोर्स था तो एफ कॉस थीटा, ये था तो एफ कॉस थीटा, सेम ऐसा ही है, ये भी लगेगा एफ कॉस थीटा और ये भी एफ कॉस थीटा, सेम वही क्वेश्चन है। उस क्वेश्चन में प्लस चार्ज था तो ऊपर फोर्स लगा था, इस क्वेश्चन में माइनस है तो नीचे फोर्स लग गया, लेकिन सब कुछ वही रहेगा। फॉर्मूला लिखवाइए, टू एफ के जगह कितना था, one by four pi epsilon naught Q Q naught, minus लिखे क्या यहाँ? नहीं, माइनस नहीं लिखते हैं, माइनस इसलिए नहीं लिखते हैं क्योंकि साइन डायरेक्शन तो आप दिखा दिए ना कि डायरेक्शन ऐसा फोर्स का लग रहा है, तब माइनस हम लोग फार्मूला में नहीं लिखते हैं, ध्यान रखिएगा। क्यू क्यू नोट बाई ये डिस्टेंस, तो अभी भी देखे थे ये दूरी कितना था वाई, ये ए, ये वाई, तो ये दूरी तो निकल ही जाता था, A square plus Y square. Cos theta, cos theta बराबर बेस, सब कुछ फार्मूला वही है जो पहले था, root under A square plus Y square. अभी देखिए यहाँ पे सिंप्लीफाई थोड़ा सा कर लेते हैं, ये हो गया क्यू क्यू नोट बाई, ये टू से कटेगा, two pi epsilon naught Y बटा A square plus Y square का होल दो बार ना है, यहाँ पे सीधा पावर वन है, ये रूट है, पावर थ्री बाई टू, ये हो गया फोर्स।
अभी आपको कुछ भी क्वेश्चन में नहीं बोला है, हम लोग बनाना जब शुरू किए तो फोर्स प्रोपोर्शनल टू वाई आया क्या? यदि देखिए फोर्स प्रोपोर्शनल टू एक्स आ जाए या फोर्स प्रोपोर्शनल टू वाई आ जाए, ये इक्वेशन ऐसे हो जाएगा एफ बराबर के एक्स और ये इक्वेशन हो जाएगा एफ बराबर के वाई। यदि ऐसा इक्वेशन होगा तो ये एस एच एम है, किस एक्सिस में, एक्स एक्सिस में ऐसे ऐसे कर रहा होगा। ऐसा इक्वेशन आ जाए तो वाई एक्सिस में ऊपर नीचे कर रहा होगा। दोनों एस एच एम ही है, चाहे ये चाहिए, दोनों तो सेम ही इक्वेशन है, यहाँ एक्स है यहाँ वाई है, वाई मतलब ऐसे ऐसे कर रहा होगा। तो यहाँ पे बताइए, यहाँ पे ये जो आंख से तो दिखा था आपको कि नीचे ऊपर कर रहा है, लेकिन फोर्स, फोर्स प्रोपोर्शनल टू वाई सिर्फ आया है या वाई नीचे भी है? नीचे भी है। हम बोलेंगे कि ये जो इक्वेशन आ गया है ये एस एच एम का इक्वेशन नहीं है, क्योंकि उसमें सिर्फ वाई होना चाहिए था, इतना नहीं होना चाहिए, ये वाई यहाँ नहीं होना चाहिए था। तो हम बोलेंगे कि ये पार्टिकल ऊपर नीचे कर रहा है, आंख से तो दिख गया, तो या तो पीरियोडिक या तो एस एच एम होगा, लेकिन ये इक्वेशन एस एच एम का बना नहीं, तो हम बोलेंगे इसका मोशन कैसा होगा, पीरियोडिक मोशन या ऑसिलेटरी मोशन होगा। क्लियर है? अब ऐसा क्वेश्चन, ये एस एच एम का नहीं है, पीरियोडिक मोशन है, लेकिन अब क्वेश्चन इसमें ऐसा बना दे, कंडीशन दे दे ऐसा कि y very very less than ये, ये कंडीशन अलग से दे दे क्वेश्चन में, यानी कि y स्मॉल है, छोटा है, ये जो y है बहुत ही छोटा है, तो अब इसका इस्तेमाल कर लेंगे। यहाँ पे y छोटा है तो y बराबर क्या कर लेंगे, यहाँ तो जीरो कर नहीं सकते, यहाँ जीरो कर लेंगे, तो इक्वेशन क्या आ जाएगा फोर्स का, Q, Q naught by two pi epsilon naught, यहाँ से कितना हो जाएगा, टू टू कट जाएगा, ये टू टू कट जाएगा तो ए क्यू आएगा, यहाँ पे ए क्यू लिखिए इंटू वाई। अब ये जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन में फोर्स प्रोपोर्शनल टू वाई है, फोर्स प्रोपोर्शनल टू वाई बन गया। ये कैसा इक्वेशन आ गया, एफ बराबर के वाई जैसा आ गया। ये किस चीज़ का इक्वेशन है, एस एच एम का। हम बोलेंगे कि ये जो इक्वेशन है अब, अब ये बन गया एस एच एम। देखिए यही क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन में एक बार पीरियोडिक होता है, एक बार एस एच एम होता है। पीरियोडिक तब होता है जब ये डिस्टेंस बड़ा हो, और यही डिस्टेंस जब छोटा हो जाए, ये हो जाए, तो ये क्वेश्चन ऐसा बनता है और एफ प्रोपोर्शनल टू वाई बनता है, एफ प्रोपोर्शनल टू वाई, तो हम बोलेंगे अब ये एस एच एम हो गया। तो एक बात फिर से आपको रिपीट कर देते हैं, इसको अच्छे से ध्यान रखिएगा। जब डिस्प्लेसमेंट बहुत छोटा हो और आगे पीछे करता हो तो एस एच एम हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट बड़ा हो आगे पीछे करता हो तो वो पीरियोडिक होगा, एस एच एम नहीं होगा। एकदम स्मॉल डिस्प्लेसमेंट चाहिए तभी वो एस एच एम होता है। यहाँ पे देखिए स्मॉल था तभी ये क्वेश्चन इस तरह से फॉर्मेट में रिड्यूस हो गया, यानी कि ये बन गया एस एच एम। ये था पीरियोडिक। अब एस एच एम बन गया तो पूछेगा कि टाइम पीरियड कितना होगा, तो ये बताइए यहाँ पे इक्वेशन तो यही ना होता है एस एच एम का, यानी कि एफ के साथ जो गुना में या वाई के साथ, वाई के साथ जो गुना में उसी को के बोलते हैं, यानी इतना दूर क्या हो गया के। तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला हो गया two pi root under M by K, यही ना होता है। के के जगह कितना लिख दें, इतना बड़ा बात को लिख दें, तो टाइम पीरियड बोलेंगे टी बराबर two pi root under M by K, K के जगह लिखिए यहाँ से, तो क्यू क्यू नॉट, इतना बड़ा बात ऊपर चला जाएगा two pi epsilon naught A Q. ये हो गया टाइम पीरियड इस एस एच एम का। जब ये ऊपर नीचे करे उस एस एच एम का ये हो गया टाइम पीरियड। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एग्जाम्पलर प्रॉब्लम एनसीईआरटी का उसका क्वेश्चन है, तो हो सकता है इसको पूछे, ये वाला फॉर्मेट पूछे, तो इसको आप देख लीजिए और टाइम पीरियड कितना आया है उसको देख लीजिए, देख लीजिए इसको। ठीक है, हम लोग एक क्वेश्चन करते हैं। आपके पास यदि क्वेश्चन है तो पेज नंबर ग्यारह का question number thirty one, page number eleven का क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है। ये IIT एटी फोर का है, IIT एटी फोर का क्वेश्चन है। देखिए यहाँ बोर्ड पे क्वेश्चन, पेज नंबर इलेवन का क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, क्या क्या बोला क्वेश्चन देखते हैं। Two equal negative charge minus Q are fixed at point X बराबर जीरो वाई बराबर माइनस है, यानी एक नीचे में यहाँ पे ये डिस्टेंस कितना रखा गया है ए, और यहाँ पे चार्ज है माइनस क्यू, ऐसा बोल रहा है क्वेश्चन। फिर बोल रहा है एक एक्स बराबर जीरो वाई बराबर ए, यानी एक इधर, ये प्लस, ये भी माइनस ही, ये भी माइनस क्यू ही, लेकिन ये डिस्टेंस भी ए ही है। क्वेश्चन देख लीजिए फिर से पढ़ के, two equal negative charge fixed at zero minus A, ये जीरो माइनस ए और एक जीरो प्लस ए यहाँ, तो हम लोग इस पॉइंट को चाहे तो जीरो प्लस ए बोल सकते हैं, जीरो माइनस ए बोल सकते हैं, लेकिन हम लोग ऐसा बार बार बोलेंगे नहीं। हमारा अंडरस्टैंडिंग यदि सही है तो ये सब लिखने का जरूरत नहीं। ये डिस्टेंस ए और ये डिस्टेंस भी ए, ये ओरिजिन है, ये वाला पॉइंट ओरिजिन है, ये ए और ये भी ए, ये इसको लिखने का ज़रूरत नहीं है। आपके अंडरस्टैंडिंग पे डिपेंड करता है कितना फास्ट, कितना सही से आप डायग्राम बनाते हैं। एक एक पॉइंट लिखने का जरूरत नहीं है। फिर आगे बढ़िए, a positive charge capital Q is release from rest at point two A zero, X बराबर टू ए, यहाँ कहीं पे, यहाँ पे कहीं पॉइंट है, ये डिस्टेंस कितना हो गया टू ए, एक्स बराबर टू ए, यहाँ पे चार्ज कैसा है कैपिटल क्यू है, इसको छोड़ा जा रहा है, तो कह रहा है कि चार्ज क्यू विल क्या होगा, तो लिखा है ऑप्शन में कि ये एस एच एम करेगा, पीरियोडिक होगा इस टाइप से, या मूव करेगा, जो भी है। इसमें पूछ रहा है इसको छोड़ा जाए तो किधर जाएगा, किस टाइप का मोशन करेगा, देखते हैं। एक बार थोड़ा सा आप खुद से सोच लीजिए कि इस पे फोर्स कैसा लग रहा है, ये वाला इस पे कैसा फोर्स लगाएगा, ये वाला इस पे कैसा फोर्स लगाएगा, नेट फोर्स किधर होगा, और नेट फोर्स के बाद अपना दिमाग लगाना शुरू कीजिए कि एस एच एम करेगा कि पीरियोडिक करेगा कि इनफाइनाइट तक चला जाएगा। इसको सोचिए तो मन में, वीडियो पॉज करके सोचिए एक बार। तो यहाँ पे देखते हैं कैसे कैसे फोर्स लग रहा है।
ये लाइन है, ये वाला माइनस इस प्लस को खींचेगा, ये माइनस इस प्लस को खींचेगा, दोनों फोर्स सेम होगा क्या? देखिए तो क्यू क्यू ये डिस्टेंस, इसके लिए भी ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सेम है, इसके लिए दोनों चार्ज का कॉम्बिनेशन, इन दोनों चार्ज का कॉम्बिनेशन इसके लिए भी सेम है, यानी दोनों फोर्स सेम लगेगा। ये लाइन मिटा दीजिए, बस समझाने के लिए बोले थे। ये लाइन, ये दो फोर्स लग रहा है, इन दोनों का रिजल्टेंट बताइए किधर होगा, इन दोनों फोर्स का रिजल्टेंट किधर होगा, ये होगा, ये रिजल्टेंट हो गया, इसको बोल सकते हैं नेट, नेट फोर्स। ये तो डिस्टेंस टू ए था, ये वाला डिस्टेंस टू ए है। बोर्ड पे बढ़िया से देखिए अच्छे से, ये वाला इसको खींचेगा ऊपर, ये वाला नीचे की तरफ खींचेगा, ये दोनों माइनस ना है, ये दोनों माइनस है, इस प्लस है, प्लस को तो खींच ही लेगा, माइनस वाला क्या करता है, खींचता है हमेशा, तो ये दोनों माइनस इस प्लस को खींचेगा ही बीच में। नेट फोर्स देख भी रहा है कि एक इधर एक इधर लग रहा है, तो नेट फोर्स ये हुआ। अभी इस फोर्स के वजह से इसको जैसे ही छोड़ दिया जाए भागना शुरू करेगा, भागते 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 जब यहाँ पहुंचेगा, ये भागते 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 जब यहाँ पहुंचेगा तो एक वेलोसिटी आ जाएगा, हम लोग जानते हैं यहाँ तो जीरो वेलोसिटी था, लेकिन भागते भागते जब यहाँ पहुंचा तो यहाँ एक वेलोसिटी आ गया। अभी रुकेगा नहीं, यहाँ तो फोर्स नहीं लगेगा, लेकिन एक वेलोसिटी आने के कारण आगे बढ़ जाएगा, आगे बढ़ गया, इधर आ गया, जैसे ही इधर आ गया ये दोनों फिर से माइनस है, ये दोनों माइनस क्या किया था, इस प्लस को खींच लिया था, ये प्लस वाला इधर जैसे ही पहुंचा, ये प्लस वाला जैसे ही इधर पहुंचा, ये माइनस वाला इधर खींचा, ये माइनस वाला इधर खींचा, अब ऐसे फोर्स लग जाएगा, ये फोर्स लग जाएगा। तो यहाँ से चलते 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 यहाँ पहुंचा तो एक वेलोसिटी आ गया, आगे बढ़ गया, आगे बढ़ गया तो फोर्स ऐसे लगने लगा उल्टा इस डायरेक्शन में, तो जाते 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 रुक, एक वेलोसिटी था उसके कारण आगे बढ़ते बढ़ते रुक गया। रुकने के बाद चूंकि फोर्स लग रहा है तो फिर से खींच लिया, फिर से आगे बढ़ेगा और आगे यहाँ जाके फिर रुकेगा और आगे पीछे आगे पीछे करना शुरू करेगा, इसलिए क्योंकि इधर जाएगा तो इधर फोर्स ये माइनस है, इधर इधर खींच लेगा, इधर जाएगा तो ये दोनों माइनस इधर खींच लेगा और ये आगे पीछे करने लगा। तो पहला पॉइंट आंख से दिख रहा है, आंख से दिख गया, इसका मतलब कि ये पीरियोडिक मोशन है या फिर एस एच एम हो सकता है। दोनों में अंतर ये है कि एस एच एम होगा तो प्रोपोर्शनल टू एक्स होगा। एस एच एम तब होता है जब डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस क्या हो, बहुत ही छोटा हो और नहीं कुछ हो, बड़ा हो तो पीरियोडिक होगा। तो अब बताइए इस क्वेश्चन को पूरा पढ़ के फिर से कि आंख से दिख रहा है कि आगे पीछे कर रहा है तो पीरियोडिक होगा कि एस एच एम। एक बार क्वेश्चन फिर से पढ़िए और देखिए इसको समझ के कि क्या होना चाहिए। अभी यहाँ पे देखिए, ठीक है, आंख से तो दिख रहा है आपका कि आगे पीछे कर रहा है, ये पहला पॉइंट हो गया। अब देखिए यहाँ पे ये जो डिस्टेंस है, ये वाला, ये डिस्टेंस, ये जो डिस्टेंस है टू ए, ये छोटा है कि बड़ा है डिस्टेंस? ये दूरी ए था और ये डिस्टेंस टू ए है, तो हम ये कह सकते हैं ये डिस्टेंस इतना दूर, ये टू ए है और ये डिस्टेंस ए है, इससे खुद ये बड़ा है। जब ये डिस्टेंस बड़ा हो तो एस एच एम का भी होगा, नहीं होगा, ये पीरियोडिक होगा। कौन सा आंसर हुआ? ये डिस्टेंस काफ़ी ए तो है, उससे भी बड़ा ये है, तो एस एच एम नहीं होगा कभी, पीरियोडिक होगा। स्मॉल रहता तो पीरियोडिक होता। कौन सा आंसर हो गया? Execute, last option D, execute oscillatory but not simple harmonic motion. समझ में आ गया? अब देखिए इस क्वेश्चन को कैसे हो सकता था। कई लोगों को दिमाग में ये आ रहा है कि ये डिस्टेंस यदि ए बाई टू हो जाए तो, ऐसा सोच रहे होंगे आप लोग, तो अभी भी इसके कंपैरिजन में है ना, ऐसा थोड़े कि एक हज़ार है या एक है, ऐसा तो नहीं है। अभी भी ये दूरी इससे बहुत छोटा नहीं है, अभी भी बोलेंगे पीरियोडिक है। लेकिन ये डिस्टेंस ऐसा बोल दे, इस डिस्टेंस को बोल दे कि एक्स है और ये कंडीशन लगा दे कि x very very less than ये, ये कंडीशन बना दे, ये जो एक्स है यहाँ से यहाँ तक का एक्स इस ए से बहुत ही छोटा है, यानी कि ये छोटा हो गया बहुत। अब क्या हो जाएगा, यही क्वेश्चन कैसा हो जाएगा, एस एच एम हो जाएगा। ठीक है, इसको नोट कर लीजिए, समझ लीजिए, आगे बढ़ेंगे हम लोग। ठीक है, अपने Notes में पेज नंबर टू पे जाइए, सिमेट्री कॉन्फ़िगरेशन है, जो भी आपके पास Notes अवेलेबल होगा उसमें जाइए, पेज नंबर टू पे सिमेट्री कॉन्फ़िगरेशन पढ़ना है। अभी हम लोग देखते हैं सिमेट्री कॉन्फ़िगरेशन किसको बोलते हैं, क्या होता है सिमेट्री कॉन्फ़िगरेशन। तो जैसे इस तरह का चार्ज हो दो क्यू क्यू, तो मिड पॉइंट पे बताइए कि एक नया चार्ज को रख दिया जाए क्यू को, तो इस पे फोर्स कितना लगेगा। तो ये क्यू इस क्यू को धक्का देगा एफ से, फिर ये क्यू इस क्यू को वो भी धक्का देगा, सेम साइन है, ये डिस्टेंस बराबर है, मिड पॉइंट है तो, और चार्ज भी सब कुछ सेम है, तो हम बोलेंगे कि ये दोनों फोर्स खत्म हो जाएगा और नेट फोर्स कितना हो जाएगा, जीरो। तो हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि दो चार्ज हो, दो चार्ज हो तो इसका जो मिड पॉइंट है, ये जो मिड पॉइंट है वो बिल्कुल सिमेट्रिकल है, माने इन दोनों के ठीक बिल्कुल सिमेट्रिकल पॉइंट है, इसको मिड पॉइंट बोलते रहे, बोल रहे हैं कि मिड पॉइंट पे फोर्स कितना लगेगा, मिड पॉइंट पे फोर्स कितना होगा, जीरो। तो हम ऐसा बोलेंगे कि दोनों से रिलेटेड, दोनों के रिस्पेक्ट में मिड जो पॉइंट है वो बिल्कुल सिमेट्रिकल है, इसीलिए यहाँ पे किसी भी चार्ज को रख दिया जाए, क्यू रखे जाए, रखिए या माइनस क्यू रखिए, इस पे फोर्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसी को सिमेट्रिकल पॉइंट बोलते हैं, इसी को बोलते हैं ये सिमेट्रिकल पॉइंट है, या इसको सिमेट्रिसिटी बोलते हैं कि बिल्कुल सिमेट्रिकल है। ठीक है, और भी कई सारे एग्जाम्पल इसमें देखेंगे कि कौन-कौन सा पॉइंट सिमेट्रिकल होता है। तो ठीक मिड पॉइंट जो है बिल्कुल सिमेट्रिकल इसलिए है कि मिड पॉइंट से इधर की तरफ देखेंगे डिस्टेंस सेम, इधर देखेंगे ये भी डिस्टेंस क्या है, सेम ही है, इसलिए मिड पॉइंट सिमेट्रिकल है। इसको एक बार देख लीजिए।
और भी हम लोग सिमेट्रिकल पॉइंट देखना है कि कौन-कौन सा पॉइंट सिमेट्रिकल होता है, तो आप देख सकते हैं जैसे अभी अभी हम लोग देखें कि दो चार्ज हो तो इसका ठीक मिड पॉइंट सिमेट्रिकल है और ये फोर्स कितना हो जाता है, जीरो। लेकिन ये बताइए कि ये चार्ज क्यू वन हो, ये चार्ज क्यू टू हो, अभी भी मिड पॉइंट सिमेट्रिकल होगा? नहीं होगा। इसलिए नहीं होगा क्योंकि ये डिस्टेंस तो ठीक है, सेम है, पर इधर देखने के बाद अलग पावरफुल, अलग पावर का एक चार्ज दिखता है और इधर देखते हैं तो अलग पावर का, ये कमजोर चार्ज हो सकता है, ये मजबूत चार्ज हो, तो सिमेट्रिकल नहीं बोलेंगे और इस केस में फोर्स जीरो नहीं होगा। लेकिन दोनों बराबर हो जाए चार्ज, दोनों बराबर हो जाए तो बोलेंगे मिड पॉइंट सिमेट्रिकल पॉइंट है और यहाँ पे फोर्स कितना होगा, जीरो हो जाएगा। और बताइए सिमेट्रिकल पॉइंट, नोट्स में बहुत सारा पॉइंट लिखा हुआ है, आप चाहे तो आप देख सकते हैं। चारों तरफ ये रेक्टेंगल के चारों साइड में सेम सेम चार्ज रख दिया जाए तो इसका मिड पॉइंट ये बनेगा, ये वाला पॉइंट सिमेट्रिकल बोलेंगे। कैसे, डायगोनल से ऐसा देखिए, ऐसा डायगोनल बना लीजिए, डायगोनल जहाँ पे कट करे ये पॉइंट, ये सिमेट्रिकल पॉइंट हो गया। और सिमेट्रिकल पॉइंट पे फोर्स कितना हो जाता है, जीरो। देखिए सिमेट्रिकल, यहाँ पे कोई आदमी खड़ा हो तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस बिल्कुल सेम, ये और ये सब कुछ सेम, चार्ज भी सेम, चार्ज भी सेम, तो सिमेट्रिकल बोलेंगे। और देखिए कैसे, यहाँ पे यदि किसी चार्ज को रखें तो ये वाला जितना इधर धक्का देगा, ये वाला उतना उधर धक्का देगा, जीरो कर देगा। फिर ये दोनों भी आपस में ये डिस्टेंस दोनों सेम है ना, ये डिस्टेंस सेम है तो ये भी जीरो कर देगा, यानी नेट फोर्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये सिमेट्रिकल होगा पॉइंट। ऐसे ही बहुत सारा सिमेट्रिकल पॉइंट है, <clears throat> जैसे क्यूब है, क्यूब है, क्यूब का सिमेट्रिकल पॉइंट किसको बोला करेंगे, जो इसका डायगोनल है, यानी इसका सेंटर, क्यूब का सेंटर, क्यूब का सेंटर कौन होता है, ये जो डायगोनल मिलाते हैं फिर ये डायगोनल कट करते हैं, वो जो क्यूब का सेंटर हो गया, ये हो गया सिमेट्रिकल, और यहाँ पे कितना होगा फोर्स, जीरो होगा। तो एक बार बोर्ड पर से देख लीजिए, नोट्स है तो नोट्स को देख लीजिए, ये सारा सिमेट्रिकल पॉइंट है, इस पर सब पे जहाँ कहीं भी चार्ज रखेंगे सब जगह फोर्स जीरो होता जाएगा। एक बार देख लीजिए तो। तो और हम लोग देखते हैं क्या क्या सिमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन हो सकता है। जैसे एक ऐसा हो सकता है ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल हो, सब पे यहाँ पे प्लस चार्ज रख दिया जाए, सब प्लस क्यू है। यहाँ पे इसका जो सेंट्रॉयड होगा, सेंटर, किसी भी ट्रायंगल का जो सेंटर होता है वो सिमेट्रिकल होगा। देखिए यहाँ पे किसी चार्ज को रख दें, फोर्स पूछे तो ये वाला फोर्स ऐसे लगेगा, ये वाला, ये चार्ज इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा और ये वाला चार्ज इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा। यानी कि इस पॉइंट पे तीन फोर्स लग रहा है और इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये एंगल 120, ये एंगल 120 और ये भी एंगल पूरा का पूरा 120 होगा। यानी कि तीन वेक्टर हो गया ऐसे, तीन वेक्टर हो गया, सबका एंगल आपस में कितना है, 120 ही है, सबका आपस में एंगल 120 हो। और आपको वेक्टर में <clears throat> कभी पढ़ने को जरूर मिला होगा कि तीन वेक्टर हो इक्वल, इक्वल मैग्नीट्यूड का <clears throat> और सबके बीच एंगल कितना हो, 120, 120, 120, 120 सब हो, तो नेट रिजल्टेंट इसका कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। देखिए कैसे, इन दोनों फोर्स का रिजल्टेंट तो ये होगा, ये होगा रिजल्टेंट, ये फोर्स और ये फोर्स का रिजल्टेंट बीच से जाएगा, ये एंगल कितना हो जाएगा, ये एंगल 60 और ये एंगल भी 60, ये भी एंगल कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा। तो इसका कंपोनेंट इधर कितना, कितना आ जाएगा, एफ कॉस 60 डिग्री, और इसका भी आ जाएगा एफ कॉस 60 डिग्री, यानी टू एफ कॉस 60 डिग्री, ये कितना हो जाएगा, two into F into cos 60 कितना होता है, हाफ, ये खत्म होके कितना बच जाएगा, एफ। तो इधर की तरफ जो इन दोनों का रिजल्टेंट है, इन दोनों वेक्टर का, इन दोनों का वेक्टर का ये और ये मिलाने के बाद रिजल्टेंट ये जो बन रहा है, ये, ये कितना हो गया, एफ, यही ना एफ है, ये बन गया। तो ऊपर की तरफ एफ है और नीचे की तरफ कितना एफ, ये दोनों कट गया और नेट फोर्स कितना हो गया, नेट जीरो। तो हम लोग ध्यान रखेंगे यदि तीन वेक्टर हो आपस में इक्वल मैग्नीट्यूड का 120 120 एंगल बनाता हो तो रिजल्टेंट जीरो होता है। तो हम लोग बोले ऐसा कॉन्फ़िगरेशन जिसमें ये तीन चार्ज रखा हो इक्विलेटरल ट्रायंगल के कॉर्नर पे, तो इसका सेंट्रॉइड है वो सिमेट्रिकल है, और सिमेट्रिकल पे फोर्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। एक बार देख लीजिए, समझ लीजिए, ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बहुत ज़्यादा इतना समझने की जरूरत नहीं है, बस ऐसा कॉन्फ़िगरेशन रहे इक्विलेटरल ट्रायंगल और सब पे प्लस प्लस चार्ज, तो ये वाला सिमेट्रिकल पॉइंट है और यहाँ पे फोर्स कितना होगा, जीरो। बस यही समझाना चाहते थे कि यहाँ पे जीरो होगा। और देखिए हेक्सागोन है, सब पे प्लस प्लस चार्ज हो, सब पे मान लीजिए क्यू चार्ज है, ये जो सेंटर है ये बिल्कुल सिमेट्रिकल है, यहाँ पे यदि किसी चार्ज को रख दें तो यहाँ पे फोर्स जीरो हो जाएगा। देखिए कैसे, ये वाला क्या करेगा, ये वाला ये चार्ज इस चार्ज को धक्का देगा फोर्स से, फिर ये वाला इस चार्ज को इधर धक्का देगा, दोनों फोर्स सेम होगा क्योंकि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस दोनों डिस्टेंस क्या है, सेम है, ये और ये, और चार्ज भी सेम है, इसलिए दोनों कट जाएगा। उसी तरह से ये चार्ज और ये चार्ज अपोजिट साइड में है, ये इधर धक्का देगा और ये इधर धक्का देगा, ये भी जीरो कर देगा, ये सामने वाला भी खत्म कर देगा। यानी कि इस सेंटर पे, इस सेंटर पे किसी को रखेंगे तो फोर्स कितना आएगा, जीरो आएगा। किसी चार्ज को रख दिया जाए तो फोर्स जीरो, जीरो आएगा, इसलिए क्योंकि ये दोनों आमने सामने, ये दोनों आमने सामने और ये दोनों आमने सामने, ये बिल्कुल इन दोनों लाइन के ठीक बीचों बीच ये चार्ज पड़ता है, सिमेट्रिकल पॉइंट है। तो हेक्सागोन का जो सेंटर है वो सिमेट्रिकल है, यदि सब पे चार्ज रहे तो जीरो हो जाएगा फोर्स। <clears throat> लेकिन अब बताइए यहाँ पे सपोज कीजिए कि यहाँ चार्ज नहीं है, ये खाली जगह है, ये बिल्कुल खाली हो गया, नहीं है कोई चार्ज। अभी भी फोर्स जीरो होगा क्या? नहीं होगा। अब फोर्स जीरो नहीं हो सकता, इसलिए नहीं होगा क्योंकि अब ये सिमेट्रिकल रहा नहीं। जैसे कि एक बिल्डिंग, एक रूम हो, रूम में तीन तरफ से, तीन तरफ से दीवार बना हुआ हो, एक तरफ खाली हो तो सिमेट्रिकल नहीं बोलेंगे, एक तरफ खाली है अभी। सेम यहाँ पे सब जगह पे चार्ज है और एक खाली जगह है, तो ये सिमेट्रिकल नहीं है, सिमेट्रिकल नहीं है तो फोर्स जीरो नहीं होगा, कुछ ना कुछ होगा, दस बीस तीस न्यूटन जो भी हो, ये कुछ ना कुछ फोर्स होगा। तो ये पूछा जाता है कि कितना फोर्स होगा, अभी फोर्स कितना होगा, ये क्वेश्चन है। तो आप चाहें तो इसको ऐसे सोच के बना सकते हैं, ऐसे करके सोच सकते हैं, बना सकते हैं। फोर्स निकालना हो इस पर, ये वाला, ये वाला इसको इधर फोर्स लगाए और ये वाला उसको ऊपर फोर्स लगाए इस लाइन में, ये चार्ज इस चार्ज को ऐसे फोर्स लगाएगा और ये वाला इस चार्ज को ऐसे, ये दोनों कट गया, ये दोनों कैंसिल किया, ठीक है, ये दोनों कैंसिल आउट किया, यानी इन दोनों को मिटा दीजिए, कैंसिल कर दिया। उसी तरह से ये दोनों भी कैंसिल कर देगा, इसको ख़त्म कीजिए, अकेला कौन सा बच गया ये, और इसके कारण यहाँ रिजल्टेंट हो गया फोर्स कितना, ये दूरी जो भी मानना है मान लीजिए आर, तो कितना हो जाएगा K Q Q divided by R square answer. ठीक है, इस टेक्निक से जो आप क्वेश्चन बनाए हैं जिसमें कि इधर क्यू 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 था और ये खाली जगह था, यहाँ कुछ नहीं था, ऐसे करके आप बना लिए, ये आंसर है फाइनल। अब एक और क्वेश्चन लेते हैं और इसी तरह से फिर से बनाने का कोशिश करते हैं, लेकिन बनेगा नहीं। देखिए ये रेगुलर हेक्सागोन था, एक रेगुलर पेंटागोन लीजिए, यहाँ रेगुलर पेंटागोन लिए एक दो तीन चार पाँच। अभी यहाँ पे सब पे चार्ज रख दीजिए। यहाँ पे पूछे कि नेट फोर्स कितना, यदि सेंटर पे किसी को रखे तो नेट फोर्स कितना, तो ये भी बिल्कुल सिमेट्रिकल रेगुलर है ना। वर्ड रेगुलर करने का मतलब ये जो एंगल होगा ये और ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल, दोनों एंगल बराबर है, सारा एंगल ही बराबर होता है। तो ये बिल्कुल ये भी सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है। इसमें भी यहाँ पे फोर्स कितना हो जाएगा, जीरो है। सब आम, आमने सामने तो नहीं कोई पड़ रहा है, लेकिन ये सिमेट्रिकल ऐसा है जैसे कि इक्विलेटरल ट्रायंगल में ऐसा ऐसा फोर्स बना था 120 पे, सब कट के कितना हो गया था जीरो। वैसे ही यहाँ पे पांच वेक्टर बनेगा, एक इसके वजह से, एक इसके वजह से, सारा लेकिन सिमेट्रिकल एंगल बनाएगा तो सब कट के जीरो हो जाएगा। तो यहाँ भी ये सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर बोलेंगे रेगुलर पेंटागोन में, यहाँ पे फोर्स अभी किसी को रखें तो यहाँ पे फोर्स जीरो ही आएगा। लेकिन क्वेश्चन ये बोल दिया गया ये वाला नहीं है अभी, जैसे यहाँ पे ये नहीं था, गायब था, खाली जगह है, यहाँ भी खाली जगह है, अभी भी सिमेट्रिकल नहीं है, अब तो कुछ ना कुछ फोर्स आएगा, वही पूछ रहा है कितना। तो इसको जैसे बनाए थे वैसे बनाने का कोशिश करते हैं, लेकिन देखिएगा नहीं बनेगा ये। इसको कैसे बनाए थे, ये आमने सामने वाला कैंसिल कर देता था, ये आमने सामने कैंसिल कर दिया, इसके कारण यहाँ निकाले तो ये निकल गया, बस एक ही चार्ज, ये दोनों तो जीरो हो गया था, ये सब जीरो था, इसके कारण आंसर आ गया था। यहाँ पे देखिए यहाँ पे खाली जगह है, तो ये इसके कारण यदि फोर्स निकाले, इसके कारण फोर्स निकाले यहाँ पे चार्ज को रख के, तो ये ऐसे आएगा, चार्ज को यहाँ रख लेते हैं, एक फोर्स ऐसे आएगा, इसके कारण निकाले तो ऐसे आएगा, इसके कारण निकाले ऐसे आएगा, इसके कारण निकाले कुछ ऐसे आएगा। तो यहाँ पे चार चार्ज दिख रहा है, चार दिख रहा है, इसके वजह से ऐसा, इसके वजह से ऐसा, इसके वजह से ऐसा, इसके वजह से ऐसा। कितना वेक्टर हो गया? एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चारों एक लाइन में तो है नहीं। यहाँ तो एक लाइन में सामने सामने पड़ता था तो जीरो हो जाता था, सामने सामने पड़ता था तो जीरो हो जाता था। यहाँ तो सामने, इसके सामने कोई है ही नहीं, इसके सामने कुछ तो है ही नहीं, इसके सामने भी कुछ नहीं है, जीरो तो होना होगा नहीं। अब ये चार वेक्टर का रिजल्टेंट बैठ के निकालते रहिए, टाइम लगेगा ना, काफ़ी टाइम लगेगा यहाँ पर रिजल्टेंट निकालने में, तो इस टेक्निक से नहीं बनाएंगे। अब इसको अलग टेक्निक से देखते हैं कैसे करेगा। ठीक है, दोनों को एक ही टेक्निक, इसको एक अलग टाइप के एक टेक्निक को सीखते हैं, देखिएगा आराम से क्वेश्चन बन जाएगा, बहुत ईजिली बनेगा। तो जहाँ पे खाली है, चार्ज नहीं है, ये बिल्कुल खाली जगह है, इसको बोलते हैं कैविटी। ये कैविटी हो गया। आप लोग चाहें तो इसको लिख लें कैविटी कॉन्सेप्ट। हम लोग कैविटी कॉन्सेप्ट को, कैविटी कॉन्सेप्ट को देखते हैं और समझते हैं यहाँ पर क्या है कैविटी कॉन्सेप्ट। जो जगह खाली है उसको कैविटी बोलते हैं। और ये जो कॉन्सेप्ट आप सीख रहे हैं सिर्फ ऐसा नहीं कि अभी वाले इलेक्ट्रोस्टैट के लिए है और या फिर पर्टिकुलर ये जो चैप्टर चल रहा है electric field and potential, ये पूरे Physics में काम आएगा। एक मोटा मोटी बात हम बताते हैं कहाँ कहाँ इसका जरूरत पड़ेगा। ये आपको Current इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रोस्टैट जिसमें खास करके गॉस लाने वाला है वहाँ जरूरत पड़ेगा, फिर मैग्नेटिक फील्ड में जरूरत पड़ेगा। उसके बाद आगे चलेंगे तो Rotation चैप्टर में moment of inertia, centre of mass है, वहाँ जरूरत पड़ेगा, फिर ग्रेविटेशन चैप्टर में जरूरत पड़ेगा। यानी कि ये जो कैविटी कॉन्सेप्ट है ये पूरे Physics के लिए हम लोग पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ यहाँ पे इसका जरूरत है। तो अच्छे से समझिए कि कैविटी कॉन्सेप्ट है क्या, ये कैविटी कॉन्सेप्ट बोलते क्या है और है क्या। तो जहाँ पे जगह खाली हो उसको सीधा सीधा भाषा में बोलते हैं कैविटी है, वो खाली जगह है। तो ये कैविटी को कुछ ना कुछ उपाय करना पड़ेगा भरने के लिए, इस कैविटी को भरना पड़ेगा हम लोग को। जैसे आप सीधा सीधा समझिए कि जब भी आप दांत के डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपको क्या होता है कि दांत में यदि कैविटी हो तो डॉक्टर क्या करते हैं, उसको कैविटी को फिल करते हैं, भरते हैं, उसके लिए कुछ मटेरियल होता होगा उसी से भरते हैं। सेम चीज़ यहाँ भी हम लोग करेंगे, इसको भी भरेंगे, पर किस मटेरियल से भरे, तो जो चैप्टर चलेगा उस मटेरियल से। जैसे इलेक्ट्रोस्टैट चार्ज के बारे में पढ़ाई है तो चार्ज से भरेंगे, वैसे ही चल जाएंगे सेंटर ऑफ मास मैकेनिक्स में पढ़ेंगे, सेंटर ऑफ मास या moment of inertia rotation chapter में, तो वहाँ पे किससे भरेंगे, मास से भरेंगे। उसको भी हम एग्जाम्पल देंगे, उसको भी समझाएंगे। पहले यहाँ पे देखते हैं क्या है कैविटी और भरते कैसे हैं। तो यहाँ पे इस कैविटी है, इसको भरना है तो प्लस क्यू और माइनस क्यू चार्ज लीजिए, यहाँ पे ऐसे कर लीजिए, कैविटी है तो प्लस क्यू और माइनस क्यू चार्ज लीजिए। इससे कोई भी प्रॉब्लम होगा, कुछ नहीं होगा, प्लस और माइनस मिलके जीरो का जीरो। पहले यहाँ पे चार्ज कितना था, कुछ नहीं था, जीरो था। अब प्लस माइनस ले भी लें तो अभी जीरो है, लेकिन इससे फायदा देखिए क्या हुआ, इस कैविटी को कैसे भरें, प्लस और माइनस से भरें। अब फायदा देखिए क्या हुआ, एक प्लस ये था, अब एक प्लस इधर था, कितना प्लस हो गया सब, छः, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल छः प्लस हो गए, यानी कि सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर बन गया। अब ये इसको डालने से, इस प्लस को डालने से ऐसा एक सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर निकल कर आ गया, और आते ही सिमेट्रिसिटी फोर्स कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। यानी कि ये, ये सब मिलाकर, ये सब मिलाकर फोर्स कितना कर दिया यहाँ पे, जीरो। तो जीरो फोर्स है तो लिखने का जरूरत ही नहीं है, कोई भी चार्ज खत्म कर दिया, सारे को मिटा दिए। अकेला क्या बच गया है अब यहाँ पे, एक्स्ट्रा क्या बच गया है, माइनस क्यू। बाकी जो छह प्लस प्लस था उस सबके कारण खत्म हो चुका, अकेला क्या बच गया, माइनस क्यू। अब तो आराम से निकल जाएगा। ये डिस्टेंस पता होगा आर, ये माइनस इस प्लस को खींचेगा क्योंकि अट्रैक्टिव फोर्स लगाएगा, और ये फोर्स का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, के क्यू माइनस क्यू लिखे नहीं, plus Q, Q into Q या Q square divided by R square, ये फोर्स हो गया। फिर से देखिए क्या किए हैं कैविटी के लिए, कैविटी के लिए क्या किए, जहां पे कैविटी हो वहां पे प्लस क्यू और माइनस क्यू मानिए। इससे क्या होगा कि प्लस क्यू के कारण पूरा सिमेट्री का स्ट्रक्चर यहाँ पे प्लस क्यू आया तो बाकी तो सब प्लस था ही, तो छह प्लस बन गया, सिमेट्री का स्ट्रक्चर हुआ, सिमेट्रिक में जीरो हो गया, एक्स्ट्रा क्या बच गया ये माइनस क्यू, तो माइनस क्यू के कारण यहाँ निकाल लिए। अब इसका फायदा देखिए वहां कैसे मिलेगा, वहां तो अभी क्वेश्चन सॉल्व हो नहीं रहा था, अभी देखिए कैसे होगा। ये तो कैविटी है, यहाँ भी कैविटी को कैसे भरते हैं पता है ना आपको, प्लस और माइनस से भरिए, प्लस क्यू और माइनस क्यू। अभी क्या हो गया, एक प्लस ये एक दो तीन चार पांच, पेंटागोन है रेगुलर, तो पांच होने के कारण टोटल कितना हो गया, जीरो हो चुका। ये सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है, तो ये पांच के कारण बिल्कुल आंसर कितना हो गया, जीरो। अकेला क्या बच गया यहाँ पे, अकेला माइनस बचा हुआ है, और ये डिस्टेंस तो क्वेश्चन में दिया ही रहेगा, ये डिस्टेंस जो भी लेना है आर ले लीजिए, तो ये अट्रैक्टिव फोर्स लगाएगा और फोर्स का फॉर्मूला हो जाएगा K Q square by R square. बिल्कुल जैसे ये आंसर आया वैसे ये आंसर आ गया। लेकिन अभी थोड़ा देर पहले जब हम लोग कैविटी कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल नहीं कर रहे थे तो बनाना मुश्किल था, लेकिन देखिए आराम से बन गया क्वेश्चन। अच्छे से देख के समझिए, और ये पूरा टेक्निक का नाम है कैविटी कॉन्सेप्ट। बोर्ड पर देखिए एक बार समझिए, फिर आपको बताएंगे कि अलग चैप्टर, दूसरे चैप्टर में कैसे इसको करते हैं इस्तेमाल।
और ये आपको Notes में है, जिन लोगों के पास Notes डाउनलोड किया हुआ है उसके पेज नंबर पाँच पे जाइए और पेज नंबर पाँच का सेकंड पॉइंट, पेज नंबर पाँच का सेकंड पॉइंट देखिए, उसमें कैविटी कॉन्सेप्ट लिखा हुआ है, अलग से लिखने का जरूरत नहीं है। और उसमें बस खाली लिख लीजिएगा, जो सेकंड पॉइंट है उसके ऊपर में बस ये बात लिख लीजिएगा कि जो पॉइंट पढ़ रहे हैं उस पॉइंट का नाम है कैविटी कॉन्सेप्ट। पेज नंबर पाँच का सेकंड पॉइंट को आप लोग लिख लीजिए, जो लोग प्रिंट लिए हुए हैं। जिन लोगों के पास नहीं हो चाहे तो नोट कर सकते हैं। अभी हम लोग देखते हैं कि कैसे सेंटर ऑफ मास या मोमेंट ऑफ इनर्शिया में आपको इसका इस्तेमाल करना होगा। जैसे क्वेश्चन ऐसा होगा, एक डिस्क है, ये पूरा डिस्क है, इसका सेंटर कहाँ होगा डिस्क का? ये सेंटर होगा, ये सेंटर ऑफ मास भी बोलते हैं डिस्क का। लेकिन क्वेश्चन में ऐसा बोलेगा कि एक छोटा सा टुकड़ा काट के हटा लिए, इतना दूर को हटा लिए, अब सेंटर ऑफ मास कहाँ होगा? तो टुकड़ा हटा लिए तो ऊपर तो खाली हो गया, हल्का हो गया, हल्का हो गया तो नीचे भारी हो गया है, तो सेंटर ऑफ मास यहाँ नहीं रहेगा, कहाँ चला जाएगा? नीचे चला जाएगा सेंटर ऑफ। पूछता है कि कहाँ पे जाएगा, कितना दूर नीचे जाएगा, वो निकालना रहता है। तो ये जो खाली जगह है टुकड़ा, ये जो हटा लिया गया, काट के हटा लिया गया, ये क्या बन गया? कैविटी। और कैविटी को भरने का तरीका आपको पता है कि जो चैप्टर चलेगा उसी चीज़ से भरना है। ये चल रहा है मैकेनिक्स, मैकेनिक्स में जनरली मास से भरते हैं, तो ये डिस्क था, इसका मास कुछ था, तो इसको मास से भर देते हैं। इस कैविटी का हम लोग समझते हैं प्लस मास और माइनस मास। प्लस और माइनस मास से हम लोग भरते हैं, प्लस मास से और माइनस मास से भरते हैं। तो प्लस मास लेकर आए, इसमें भर दिए, जैसे ही भर दिए पूरा डिस्क कंप्लीट। एक एक्स्ट्रा क्या बच गया, ये एक्स्ट्रा क्या बच गया, इतना बच गया, ये माइनस मास का एक डिस्क एक्स्ट्रा बच गया, ये पूरा डिस्क कंप्लीट हो गया। चाहे तो इसका डायग्राम ऐसे बना सकते हैं, एक पूरा डिस्क कंप्लीटेड, पूरा कंप्लीट है, और एक यहाँ पे छोटा सा कैसा डिस्क है, ये माइनस मास का डिस्क, ये पूरा भर चुका है, ये कैपिटल एम मास है इसका। तो ये जो चीज़ है कैविटी, इसको हम लोग इस तरह से डायग्राम में बना सकते हैं। चाहे तो इसको फिर से समझ लीजिए, कैविटी है तो कुछ नहीं, प्लस मास और माइनस मास से भर दीजिए, ये कैविटी था। प्लस मास भरने से पूरा डिस्क भर गया, तो इसका डायग्राम ये बन गया। इतना दूर एक एक्स्ट्रा क्या बच गया, माइनस मास, तो उसको अलग से डायग्राम बना सकते हैं। तो ऐसे करके बनाएंगे तो जब सेंटर ऑफ मास या मोमेंट ऑफ इनर्शिया में जाएंगे तो ये आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो इसको याद दिलाएंगे जब उस चैप्टर में जाएंगे तो, और बहुत ईजिली Rotation चैप्टर में जो moment of inertia, centre of mass वगैरह बहुत ही ईजिली बन जाएगा यदि इस टेक्निक का इस्तेमाल करेंगे तो। कहीं भी कैविटी बनाएगा, होल बनाएगा, आराम से क्वेश्चन बन जाएगा। अभी लेकिन फिलहाल हम लोग जो चैप्टर चल रहा है उसी पे काम करते हैं। अच्छा ठीक है, हम लोग एक क्वेश्चन करते हैं जो कि एम्स में पूछा था। कभी एम्स में पूछा इस क्वेश्चन को? देखिए इस तरह से क्वेश्चन है।
ऐसे क्वेश्चन है कि सीजियम क्लोराइड का क्रिस्टल स्ट्रक्चर इस तरह से है कि सब जगह पे क्लोराइड आयन है, ये चारों कॉर्नर पे नीचे आठ, <clears throat> आठ जो पॉइंट बनता है सब जगह पे क्लोराइड आयन है, और बीच में इसके सेंटर पे क्यूब का सेंटर कौन सा बनता है, जो डायगोनल होता है, जो डायगोनल कट मारता है वो क्यूब का सेंटर होता है। इसमें सीजियम प्लस है, सीजियम प्लस के लिए बोला प्लस ई प्रोटॉन, और क्लोराइड माइनस के लिए बोला minus E, chloride minus ion के लिए माइनस ई और सीजियम प्लस के लिए प्लस ई। जिसमें ये क्वेश्चन बोला कि जो real crystal structure caesium chloride का जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर होता है वो इस टाइप से होता है कि सब जगह पे यहाँ पे क्लोराइड माइनस होता है, यानी कि minus E minus E minus E सब कॉर्नर पे minus E minus E minus E रहेगा, और सीजियम प्लस जो है वो सेंटर पे रहेगा, सीजियम प्लस, सीजियम प्लस यानी प्लस ई। और ये जो लेंथ है, ये जो क्यूब का लेंथ, इसको एल मान लिया गया, ठीक है। पूछा कि इस पे कितना फोर्स लगेगा, यानी सीजियम प्लस पे, सीजियम प्लस पे यानी प्लस ई पे कितना फोर्स लगेगा। अभी इतना बताइए तो कितना फोर्स लगेगा। ये क्वेश्चन पूछा नहीं था एम्स में, इसमें कुछ और अलग टाइप से चेंज करके पूछा, लेकिन अभी पहले ये बताइए कि इस पे फोर्स कितना लगेगा। तो आपको लगता है सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है, चार ऊपर माइनस ही है, चार नीचे माइनस ही है, तो इसका सेंटर जो क्यूब का है इस पे फोर्स कितना लगना चाहिए, सिमेट्रिकल है, फोर्स अभी कुछ नहीं लगेगा, जीरो लगेगा। इतना क्लियर है। लेकिन क्वेश्चन एम्स में ऐसे बोला कि कोई स्टूडेंट ये जो डायग्राम बना रहा था उसको बनाते बनाते गलती हो गया, मिस्टेक हो गया, और यहाँ पे चार्ज है वो नहीं लिख पाया, यहाँ पे खाली जगह रह गया, या चार्ज भूल गया। अब बताइए अभी भी फोर्स जीरो होगा क्या? अब तो सिमेट्रिकल रहा नहीं, तो अब तो फोर्स जीरो नहीं होगा। तो पूछा है कि कितना, ये जो इस पे फोर्स लगने वाला है, क्वेश्चन आपसे पूछा कि इस पे फोर्स कितना लगेगा, यही एम्स का क्वेश्चन है, कितना लगेगा। थोड़ा सा पॉज कीजिए वीडियो और देखिए खुद से सॉल्व करके कि क्या आपका होता है, क्या आंसर आ रहा है। देखिए ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं ये कैविटी हो गया, ये खाली जगह है, और कैविटी को भरने का, भरने का तरीका आपको पता है ना, प्लस ई और माइनस ई से भरते हैं, माइनस ई प्लस ई से भर दिए, माइनस ई और प्लस ई से भरते हैं। अब देखिए क्या होगा, इस माइनस ई से फायदा क्या होगा रखने से, आठ माइनस निकल गया, माइनस ई माइनस ई सब आठ, इसके कारण तो आंसर जीरो है। बस एक्स्ट्रा क्या बच गया, ये सारा जीरो हो गया, इस सबको जीरो कीजिए, इसके कारण जीरो, ये माइनस ई के कारण जीरो, अकेला क्या बच गया प्लस ई, तो यहाँ लिखिए प्लस ई। अब ये वाला इसको फोर्स तो लगाएगा ही, ये डिस्टेंस एक बार पता चल जाए तो ये वाला फोर्स लगाएगा ही ऐसा। यही पूछा है कि ये फोर्स कितना होगा, थोड़ा सोचिए कि कैसे काम कीजिएगा, ये डिस्टेंस कितना होगा।
ये बता सकते हैं क्या क्यूब का जो डायगोनल होता है उसी का ना आधा दूरी है। क्यूब का जो डायगोनल लॉन्गेस्ट डायगोनल है वो कितना होता है, रूट थ्री एल होता है। यहाँ पे चाहे तो कहीं पे इधर आप देख लीजिए, इधर बोर्ड पे देखिए क्यूब है, आपको कभी बेसिक मैथ्स में हो सकता है पढ़ाए हो या फिर याद नहीं, हमको ध्यान नहीं कि पढ़ाए कि नहीं, तो यहाँ पर देख लीजिए एल है, ये एल है, ये भी एल है, तो ये डिस्टेंस, ये वाला जो डिस्टेंस है ये तो राइट एंगल ट्रायंगल है, ये हो गया कितना L root two, L root two, फिर ये एल है तो ये हो जाता है क्यूब का डायगोनल। क्यूब का डायगोनल इसको बोलते हैं, ये जो लेंथ है इसको क्यूब का लॉन्गेस्ट डायगोनल बोलते हैं। जैसे रूम है तो रूम का एक डायगोनल हम निकाल लीजिए, जिस, जिस रूम में बैठे हुए हैं आप उस रूम का डायगोनल देखिए सबसे तिरछा वाला ये बनेगा, तो ये हो गया एल रूट टू और ये एल हो गया, तो ये कितना होगा, ये वाला रूट अंडर इतना का स्क्वायर, ये बेस, ये भी तो राइट एंगल ट्रायंगल है ना, ये 90 डिग्री है। ये राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में देखिए, इसमें ये लेंथ, ये लेंथ एल रूट टू, ये देखिए एल रूट टू और ये लेंथ एल, तो ये डायगोनल कितना, यहाँ से कीजिए, इसका स्क्वायर करेंगे L square into two plus इसका एल स्क्वायर, एल स्क्वायर का एल बाहर हो गया टू वन थ्री, यानी कि थ्री एल स्क्वायर का रूट है, यानी कि रूट थ्री एल। ये होता है क्यूब का diagonal root three L. Base का डायगोनल कितना होता है, जो बेस है उसका एल रूट टू, लेकिन क्यूब का डायगोनल कितना होता है रूट थ्री एल। इस चीज को वहां अप्लाई कीजिए, क्यूब का पूरा डायगोनल कितना होता है रूट थ्री एल, एल है ना साइड दिया हुआ रूट थ्री एल, लेकिन ये तो आधा ही दूरी है, तो ये कितना हो गया root three L by two. अब इस फार्मूला को इस्तेमाल करके फोर्स बताइए, फोर्स कितना, तो फोर्स बराबर के क्यू क्यू यानी ई का स्क्वायर डिवाइडेड बाय ये डिस्टेंस का स्क्वायर, डिस्टेंस कितना है root three L by two इसका स्क्वायर। ये आंसर हो गया। एक बार देख लीजिए, समझ लीजिए क्या क्या हुआ। ठीक है, तो फिर आज का क्लास हम लोग ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग मिलेंगे और उसमें देखेंगे कि कैसे हम लोग को काम करना है। पर आप लोग को एक बात और ध्यान रखना है कि जो भी हम लोग चीज़ पढ़ रहे हैं ना, उसको एक बार अच्छे से आप सोचिए। जो आप पढ़े हैं, नोट किए हैं, या आप मेरा notes या क्वेश्चन आपके पास अवेलेबल है, तो उसको अच्छे से सोचिए, क्योंकि जब तक सोचेंगे नहीं Physics आपका अच्छा नहीं होगा। ऐसा सोचते होंगे हम पूरा पढ़ा दें, क्वेश्चन का सॉल्यूशन करा दें, आपका Physics ठीक हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा। क्वेश्चन सॉल्व कराना ये तो मेरा एबिलिटी नहीं है, आपका एबिलिटी कहाँ डेवलप हो रहा है। तो आप खुद सोचिए कि जो चीज़ हम क्वेश्चन दें उसको पॉज कीजिए वीडियो, क्वेश्चन को खुद से सॉल्व कीजिए, फिर बहुत ज़्यादा ट्राई कीजिए कि कैसे बनेगा नहीं बनेगा। फिर जब हम बताएं तो तुरंत दिमाग में ट्राई कीजिए आपका गलती कहाँ कहाँ हुआ, और उस गलती को फर्दर आगे नहीं करना है, तभी जाके Physics ठीक होगा। और सोचने का काम शुरू कीजिए। Physics में जो भी क्वेश्चन हो या जो भी हम पढ़ाएं तो उसको अच्छे से सोचिए कि हो क्या रहा है, क्या टेक्निक क्या है, कुछ नया चीज़ हम बताएं, कोई ट्रिक बताएं, तो उसको सोचिए कि ये हुआ कैसे।
ठीक है, बाकी आप लोग ध्यान दीजिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए और बूस्टअप रखिए अपने अंदर, कॉन्फिडेंस रखिए। यदि जिनको समझ में आ रहा है बात उनको नंबर आएगा और ये गारंटी है कि नंबर आएगा। आप कोई भी टेस्ट सीरीज में बैठेंगे, आप देखिएगा इस चैप्टर का पक्का नंबर आएगा। ठीक है, टेक केयर, बाय बाय।